हेलो दोस्तों बूद इद्मिंग जैसे जो है नमस्कार सस्टर कलादर में हूँ आपके फ्यारी सीवा आपको मेरे इटूचनल बहुत सा स्वागते दोस्तों और हमका बबू का पसंदीदार चाकुली पिठा बोलता है वह और चाकुली चाकुली यह से बोलता है तो यह मेरी भाबे वनारीम डिरी दालते तरब चावाल में आरवचावाल में और आपको पता है कि नहीं इसमें थोड़ा सा मैथी डालने से भी अच्छा बनता है थाच्छा है तो अब बहुत स्मूथ स्वाप रहता है और यह है भंबी जी हमारे और इनकासी सिफ्ट है रात पो ड्यूटी भाबी जी का और वहां पे हम लोंका सब्जी भी हो गया भी रोटी बना रहे हैं रोटी चावाल जिसको जो खाने का मान वह मिलेगा खाने के लिए और यहां पे सब्जी बन गया था बरवट्टी और आलू गरम था तो मैं पोली तो देखिए बरवट्टी आलू का भोज्जा है बहुत अच्छा लगता है बरवट्टी आलू का भोज्जा अभी थोड़ा सब्जी का रेट सब कम है बी से भी थोड़ा सा कम लग रहा है सबजी सब्रेट गोल गोल चुटा चुटा रोटी और बचार थाज मंडे और देखें कि शुटा बन जारा रोटी यह चोटा बंजारा रोटी तेस्टी यम्मी हिल्दी और बजार थाज सब्जी सब आ गया था मार्केट से अब अब अदाम भी लाए थे और यह सब सब्जी में आपे निकाल रहें के दिखा दूंगी वोली और यह दाल सभें दो टैप का दाल है और यह एक टैप का दाल दोन लौकी उंदूरी और भेंडी जोकी शेंगा भी वरते जोकी ओडिया में चूई और हमारे पापा जीकले दात्तून और सुखा वाला मिर्ची भी लाया थे बदाम दिखा जीती शुखाला मिर्ची भी और यह पता नहीं इसमें क्या था मुझे नहीं पता चला अलू और मिर्ची यहाँ पे था बैग में अनार भी लेके आये थे यह आधा किलो होगा जैसे लगा तीन ही चड़ा था इसने बुल रही हूँ